हेलो दोस्तों, आज हम Transformer पे बेस्ड mcq का पार्ट टू देखेंगे। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। No load current of a transformer has, options हैं has high magnitude and low power factor, has high magnitude and high power factor, has small magnitude and high power factor and has small magnitude and low power factor. दोस्तों जो आपका नो लोड करंट होता है उसका स्मॉल मैग्नीट्यूड होता है एंड पावर फैक्टर भी लो होता है। आप, आप इस फेजर डायग्राम को देखिए, इसमें जो नो लोड करंट है आपका आई नोट, वो जो वोल्टेज वी वन है आपका, इससे लगभग ये जो फाई नोट एंगल है 75 डिग्री से लैग करता है। तो यहाँ से अगर आप पावर फैक्टर निकालेंगे कोस फाई नोट यानी कि कोस 75 आप जब निकालोगे तो ये बहुत स्मॉल वैल्यू आएगी, तो इसका लो पावर फैक्टर होता है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Greater the secondary leakage flux, options हैं less will be the secondary induced EMF, less will be the primary induced EMF, less will be the primary terminal voltage and none of the above. दोस्तों यहाँ पे हमको बोला है कि अगर सेकेंडरी का जो लीकेज फ्लक्स है अगर वो ज़्यादा हो जाता है तो क्या होगा। देखिए दोस्तों इस फिगर में देखिए आप, जो लीकेज फ्लक्स वो फ्लक्स होता है जो आपका वाइंडिंग से लिंक नहीं करता है। तो आप यहाँ पे देखिए कि ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट जो फ्लक्स का है वो कोर से बाहर जा रहा है और किसी भी वाइंडिंग से लिंक नहीं कर रहा है। तो जो फ्लक्स लिंक नहीं करता और कोर से बाहर रहता है उस फ्लक्स को हम लीकेज फ्लक्स कहते हैं, यानी कि वो कोई भी काम नहीं आ रहा हमारे। तो हमको ये कह रहा है कि अगर सेकेंडरी में जो लीकेज फ्लक्स है उसकी वैल्यू अगर बढ़ जाती है, जो आपका लीकेज फ्लक्स है अगर मैं फाई एल से रिप्रेजेंट करता हूँ, इसकी अगर वैल्यू इंक्रीज हो जाती है तो दोस्तों हमारा जो लिंकेज फ्लक्स है, जो यानी कि वाइंडिंग से लिंक हो रहा है, जो यानी कि जो फ्लक्स एक्टिव फ्लक्स है, जो काम का फ्लक्स है हमारा, उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और जो सेकेंडरी का इंड्यूस्ड ईएमएफ है दोस्तों, फैराडे लॉ के अकॉर्डिंग ईएमएफ इंड्यूस्ड जो होता है वो क्या हो जाएगा, D phi by D T, यानी कि जो फ्लक्स का लिंकेज है वो जितना ज़्यादा होगा आपका ईएमएफ भी उतना ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है दोस्तों, आपका लीकेज फ्लक्स ज़्यादा होने के कारण एक्टिव फ्लक्स यानी कि लिंकेज फ्लक्स कम हो रहा है। अगर ये फ्लक्स आपका कम हो रहा है तो जो ईएमएफ इंड्यूस्ड होएगा सेकेंडरी साइड में वो भी आपका क्या हो जाएगा, कम। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, less will be the secondary induced EMF. Next question देखते हैं। What will happen if the transformers working in parallel are not connected with regard to polarity. दोस्तों अगर हम उनको सेम पोलैरिटी में कनेक्ट नहीं करते हैं, अगर दो Transformer पैरेलल में वर्क कर रहे हैं तो क्या होगा, ये हमसे पूछा है। ऑप्शंस हैं the power factor of the two transformers will be different from the power factor of common load, Incorrect polarity will result in dead short circuit. The transformers will not share load in proportion to their KVA ratings and none of the above. दोस्तों अगर सेम पोलरिटी नहीं होगी तो उसके कारण क्या हो जाएगा, जो डेड शॉर्ट सर्किट हो जाएगा हमारे और Transformer वर्क नहीं करेगा। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इसलिए ट्रांसफार्मर्स को हमेशा हम सेम पोलरिटी के अकॉर्डिंग कनेक्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In a transformer the tappings are generally provided on, options हैं primary side, secondary side, low voltage side and high voltage side. दोस्तों जो आपके टैपिंग्स होती हैं उनको हमेशा हम हाई वोल्टेज साइड में लगाते हैं। क्यों? क्योंकि दोस्तों इसके कुछ पहला रीज़न है, देखिए जो आपका हाई वोल्टेज साइड होता है उसमें क्या होता है, नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होते हैं और जो नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं वो वोल्टेज के प्रोपोर्शनल होते हैं। अगर हाई वोल्टेज साइड में वोल्टेज ज़्यादा है यानी कि नंबर ऑफ टर्न्स भी ज़्यादा होंगे, तो अब नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा है इसका मतलब क्या हुआ, आपका वोल्टेज रेगुलेशन जो आपका होगा वो स्मूथ होगा। पहला रीज़न तो ये हो गया आपका। दूसरा ये रीज़न ये है दोस्तों, अगर वोल्टेज हाई है यानी कि उस साइड में क्या होगा, करंट कम होगा। अगर करंट कम है यानी कि स्पार्किंग जो होगी आपकी, अगर टैपिंग्स के चेंज करते वक्त जो स्पार्किंग होगी वो कम प्रोड्यूस होएगी, लेस स्पार्किंग होएगी आपकी। तो इसलिए हम क्या करते हैं, जो टैपिंग्स होती हैं उनको हमेशा हाई वोल्टेज साइड में प्रोवाइड करवाते हैं। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The use of higher flux density in the transformer design, options हैं reduces weight per KVA, reduces iron losses, reduces copper losses and increases part load efficiency. तो आपने एक रिलेशन पढ़ा होगा phi equals to B dot A. अगर आप यहाँ से मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी बी निकालोगे तो यह आएगा आपका फाई बाय ए। आप यहाँ से एक रिलेशन देख सकते हैं, जो बी है आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है ए के, ए आपका यहाँ पे एरिया है। तो यहाँ पे हमको बोला कि अगर हायर फ्लक्स डेंसिटी है Transformer में यानी कि बी की वैल्यू हाई है तो इससे पता चलेगा हमारा एरिया ए की वैल्यू कम है। जब एरिया कम है इससे ये पता चल रहा है कि जो कोर का जो मटेरियल है उसकी रिक्वायरमेंट हमें कम है। अगर रिक्वायरमेंट कम है मटेरियल की, इसका मतलब है कि जो वेट पर केवी है वो आपका रिड्यूस हो रहा है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, reduces weight per KVA. Next question देखते हैं। The chemical used in breather for transformer should have the quality of, option है ionizing air, absorbing moisture, cleansing the transformer oil, cooling the transformer oil. दोस्तों जो हम केमिकल यूज लेते हैं ब्रीथर में उसकी क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए, क्या काम होना चाहिए उसका, ये हमसे पूछा है। तो दोस्तों जो ब्रीथर होता है वो कैपेबल होना चाहिए मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करने के लिए। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, एब्जॉर्बिंग मॉइस्चर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The chemical used in breather is, ऑप्शंस हैं asbestos fibre, silica sand, sodium chloride and silica gel. दोस्तों जो केमिकल यूज लेते हैं हम ब्रीथर में, उस केमिकल का नेम है silica gel, silica gel. Option D आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, an ideal transformer has infinite value of primary and secondary resistances, the statement is option true and false. हमको बोला है कि जो प्राइमरी का रेजिस्टेंस है आर पी, वो हमको इन बोला है कि इनफाइनाइट है। ऐसे ही बोला है सेकेंडरी का रेजिस्टेंस इनफाइनाइट है, और ये बोला है कि आइडियल Transformer के लिए ऐसी कंडीशन है। तो अब बताना है कि ये ट्रू है या गलत है। तो दोस्तों आप देखिए कि जो आइडियल Transformer होता है उसके लिए तो जो रेजिस्टेंस की वैल्यू होती है वो क्या होनी चाहिए, जीरो, यानी कि प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों वाइंडिंग्स का जो रेजिस्टेंस होता है वो जीरो होना चाहिए। लेकिन हमको इनफाइनाइट दिया हुआ है तो ये गलत दिया हुआ है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the transformer ratings are usually expressed in terms of, options हैं volts, amperes, kilowatt and KVA. दोस्तों जो Transformer की रेटिंग्स होती हैं वो हम केवीए में रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसके पीछे कुछ रीजंस देख लेते हैं। पहला रीज़न ये देखते हैं कि दोस्तों जब Transformer को मैन्युफैक्चर मैन्युफैक्चर करता है उस टाइम पे हमको ये पता नहीं, उनको ये पता नहीं होता है कि लोड किस तरीके का कनेक्ट होगा। लोड आपका कैपेसिटिव भी हो सकता है, आपका इंडक्टिव भी हो सकता है और रेजिस्टिव भी हो सकता है। तीन तरीके के लोड होते हैं। दोस्तों अगर मान लो हम इंडक्टिव लोड कनेक्ट करते हैं तो प्योरली इंडक्टिव तो कुछ होता नहीं है, यानी कि वो जो होगा सम होगा रेजिस्टिव लोड का और इंडक्टिव लोड का, या फिर रेजिस्टिव होगा या कैपेसिटिव होगा। तो इसलिए यानी कि हमको पता चल गया कि लोड प्योरली तो होता हो नहीं सकता कैपेसिटिव या इंडक्टिव, रेजिस्टिव या फिर कैपेसिटिव होगा या इंडक्टिव कैपेसिटिव होगा। तो यानी कि जो पावर की रिक्वायरमेंट होगी उनको वो दोनों रिक्वायरमेंट होगी, एक्टिव पावर भी और रिएक्टिव पावर भी। एक्टिव पावर जो आपकी पी है वो होगी आपके रेजिस्टिव लोड के लिए, और जो रिएक्टिव पावर क्यू है वो आपकी होगी इंडक्टिव लोड या फिर कैपेसिटिव लोड के लिए। और हमको पता है जो पी और क्यू जो पावर है दोनों का समेशन क्या होता है, एस, यानी कि अपेरेंट पावर। अब इनका सबका अगर हम रेटिंग्स देखें तो देखिए दोस्तों जो रिएक्टिव पावर होती है क्यू, उसको लेते हैं हम के वी ए आर में, किलो वोल्ट एम्पियर रिएक्टिव, और जो पी होती है उसको लेते हैं हम किलो वोल्ट में। अब दोनों का समेशन देखेंगे तो अपेरेंट पावर आपका किस में आ जाएगा, के वी ए में। तो एक तो ये रीज़न हो सकता है कि ये रीज़न है कि हम इसलिए के वी ए में रेटिंग्स को लेते हैं। अब हम दूसरा देखते हैं। दूसरे में दोस्तों क्या है कि जो किसी भी मशीन की अगर हमको रेटिंग्स डिसाइड करनी है तो हम टेम्परेचर राइज से डिसाइड करते हैं, यानी कि लॉसेस से। जो टेम्परेचर राइज होता है वो एक्चुअल में लॉसेस पे ही डिपेंड करता है। और जो Transformer में जो लॉसेस होते हैं, दो तरीके के लॉसेस होते हैं। पहला तो एक तो होता है आपका आयरन लॉस दूसरा होता है आपका कॉपर लॉस। और जो आपके आयरन लॉस होते हैं वो किसके प्रोपोर्शनल होते हैं, वोल्टेज के स्क्वायर के। और जो कॉपर लॉस होता है आपका वो होता है करंट के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल। तो इसलिए दोस्तों जो अब यहाँ पे आप देख रहे हैं वोल्टेज आ रहा है और करंट आ रहा है, तो इसलिए ये भी एक रीज़न है कि हम केवीए में रेटिंग्स को डिसाइड करते हैं। थर्ड रीज़न एक देख लेते हैं कि दोस्तों जो लोड जो कनेक्ट होता है, जो कोई भी लोड होता है उसको हम किसमें रिप्रेजेंट करते हैं, हमेशा किलो वोल्ट में। और जो Transformer है वो एक लोड नहीं है, वो क्या करता है, ओनली उसका काम ये है कि प्राइमरी से पावर को सेकेंडरी में ट्रांसफ़र करना, ये वोल्टेज का जो वोल्टेज और जो करंट है उसका लेवल को अप या डाउन करना, उसका इतना सा काम है। कोई पावर का लॉस नहीं हो रहा है इसमें, यानी कि जो इनपुट में पावर हम दे रहे हैं वही आउटपुट में पावर मिल रही है, तो पावर का लॉस नहीं हो रहा है, तो इसलिए इसकी रेटिंग्स हम केवीए में लेते हैं। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा कि जो Transformer की रेटिंग्स होती हैं वो केवीए में हम लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The noise resulting from vibrations of laminations set by magnetic forces is termed as. दोस्तों जो वाइब्रेशंस होती हैं उनके कारण एक नॉइज प्रोड्यूस होती है Transformer में, आपने सुना होगा वो नॉइज, उस नॉइज को कहते हैं हम नॉइज, हम या फिर उसको कहते हैं हमिंग नॉइज। और जिस फिनोमिना के कारण ये नॉइज प्रोड्यूस होती है उसको कहते हैं मैग्नेटोस्ट्रिक्शन। तो दोस्तों यहाँ पे तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, हम नॉइज कहते हैं उसको। और दोस्तों कई बार पूछ लेता है कि मैग्नेटोस्ट्रिक्शन क्या होता है, तो मैग्नेटोस्ट्रिक्शन दोस्तों वो फिनोमिना है जिसमें मैग्नेटिक फील्ड या फिर फ्लक्स के कारण, यानी कि जो ऑल्टरनेटिव फ्लक्स होता है आपका, उसके कारण क्या होता है, डायमेंशंस में चेंज आ जाता है, उसी को हम कहते हैं मैग्नेटोस्ट्रिक्शंस। और जो डायमेंशन में चेंज आता है उसके कारण एक नॉइज प्रोड्यूस होती है, उस नॉइज को कहते हैं हम हमिंग नॉइज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Material used for construction of transformer core is usually, options हैं wood, copper, aluminium and silicon steel. दोस्तों जो Transformer कोर है वो जिसके लिए जो मटेरियल हम यूज लेते हैं वो यूज लेते हैं सिलिकॉन स्टील, ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। Transformer कोर के लिए मटेरियल हम जो यूज ले रहे हैं उसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, वो होना चाहिए कि जो उसकी यानी कि जो परमिएबिलिटी होती है वो क्या होनी चाहिए, हाई। अगर आपकी परमिएबिलिटी हाई होगी तो यानी कि जो फ्लक्स का पैसेज है वो क्या होगा आपका आसानी से हो जाएगा, यानी कि प्राइमरी से सेकेंडरी में जो फ्लक्स हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं वो आसानी से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The thickness of laminations used in a transformer is usually. दोस्तों हम लैमिनेशंस क्यों करते हैं, लैमिनेशंस हम इसलिए करते हैं ताकि एडी करंट लॉसेस को हम रिड्यूस कर सकते हैं। और जो लैमिनेशंस जो हम करते हैं वो होते हैं थिन लैमिनेशंस, और जो उनकी थिकनेस होती है वो होती है पॉइंट फोर एम एम से लेके point five M M. Next question देखते हैं।
The highest voltage for transmitting electrical power in India is, option दे रखे हैं thirty three K V, sixty six K V, one thirty two K V and four hundred K V. दोस्तों इन ऑप्शंस में से आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D four hundred K V. लेकिन अभी हम सेवन सिक्सटी फाइव के वी तक भी हम ट्रांसफ़र करते हैं पावर को। अगर आपके ऑप्शन में सेवन सिक्सटी फाइव के वी होता तो आप करेक्ट, करेक्ट ऑप्शन आपका सेवन सिक्सटी फाइव के वी हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In a transformer the resistance between its primary and secondary is. अब यहाँ पे दोस्तों रेजिस्टेंस पूछा है प्राइमरी वाइंडिंग और सेकेंडरी वाइंडिंग के बीच में। देखिए जो प्राइमरी वाइंडिंग और सेकेंडरी वाइंडिंग है इनके बीच में कोई भी इलेक्ट्रिकल कनेक्शन नहीं है। जब कोई कनेक्शन ही नहीं है तो इनके बीच का जो रेजिस्टेंस होगा वो क्या होगा, इनफाइनाइट। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। एक क्वेश्चन ऐसा ही अपन ने पहले कराया, उस वो क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है इससे। उसमें ऐसा बोला था कि जो प्राइमरी वाइंडिंग और सेकेंडरी वाइंडिंग का जो रेजिस्टेंस है वो इनफाइनाइट है आइडियल Transformer के लिए। तो उन्होंने पूछा था कि ये स्टेटमेंट जो है करेक्ट है रॉन्ग है। और यहाँ पे हमसे पूछा है कि प्राइमरी और सेकेंडरी के बीच का रेजिस्टेंस कितना होगा, तो वो आपका इनफाइनाइट हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A transformer oil must be free from, option है sludge, odour, gases and moisture. तो दोस्तों जो Transformer का ऑयल होता है उसमें मॉइस्चर प्रेजेंट नहीं होना चाहिए। अगर दोस्तों मॉइस्चर प्रेजेंट हो जाएगा तो जो आपका ऑयल है, ऑयल के क्या कर रहा था Transformer में, ऑयल के दो काम थे। पहला, एक तो एज ए इंसुलेटर वर्क कर रहा था प्राइमरी वाइंडिंग और सेकेंडरी वाइंडिंग के बीच में। दूसरा कूलिंग का काम कर रहा था। लेकिन दोस्तों अगर मॉइस्चर प्रेजेंट हो गया उसमें तो मॉइस्चर के कारण क्या हो जाएगा, ऑयल कंडक्ट करने लग जाएगा और जो आपका इंसुलेटर की तरफ जो ऑयल वर्क कर रहा था वो वर्क नहीं करेगा। तो आपका जो प्राइमरी वाइंडिंग और सेकेंडरी वाइंडिंग हो जाए हो, जो होती है वो शॉर्ट सर्किट हो जाएंगी और Transformer वाइंडिंग जल जाएगी। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा कि Transformer में मॉइस्चर प्रेजेंट नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A Buchholz relay can be installed on, option है auto transformers, air cooled transformers, welding transformers and oil cooled transformers. तो दोस्तों जो बुकोज रिले होती है उसको हम ऑयल कूल्ड ट्रांसफॉर्मर्स में इंस्टॉल करते हैं। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Gas is usually not liberated due to dissociation of transformer oil unless the oil temperature exceeds. दोस्तों जो 150 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है, अगर उससे ज़्यादा आपका टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा Transformer में से तो आपके गैस लिबरेट होना स्टार्ट हो जाएंगी। और जो बुकोज रिले है आपका वो एक गैस एक्चुएटेड रिले होती है, तो वो वर्क करना स्टार्ट कर देगी, अलार्म, अलार्म सर्किट को एक्टिव कर देगी और अलार्म आपका बज जाएगा। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर 150 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा टेम्परेचर हो जाएगा तो गैस आपकी लिबरेट होएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
The main reason for generation of harmonics in a transformer could be, options हैं fluctuating load, poor insulation, mechanical vibrations and saturation of the core. दोस्तों जो हार्मोनिक्स जनरेट होते हैं Transformer में उसका मेन रीजन है सैचुरेशन ऑफ द कोर। दोस्तों आपने जो बी एच कर्व पढ़ा होगा उसमें बी एच, तो इसमें क्या होता है दोस्तों, एक पॉइंट के बाद क्या होता है, कोर सैचुरेट हो जाता है, यानी कि आप एच कितना ही इंक्रीज कर लो आपका क्या हो जाएगा पॉइंट, जो फ्लक्स डेंसिटी है वो इस पॉइंट से ज़्यादा नहीं बढ़ेगी। तो इसलिए सैचुरेशन ऑफ कोर के कारण क्या होता है आपका, हाँ, वो Transformer में हार्मोनिक्स इंड्यूस हो जाते हैं। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Distribution transformers are generally designed for maximum efficiency around, option है 90% लोड, 0 लोड, 25% लोड, 50% ऑफ लोड। दोस्तों जो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफॉर्मर्स होते हैं उनको हम इस तरीके से डिजाइन करते हैं कि जो मैक्सिमम एफिशिएंसी हमको मिलेगी वो लगभग 50% लोड पे मिले। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट है। डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर्स को हम इस तरीके से डिजाइन करते हैं कि मैक्सिमम एफिशिएंसी हमको अराउंड 50% लोड पे मिले। और जो आपके पावर ट्रांसफार्मर्स होते हैं उनको इस तरीके से डिजाइन करते हैं कि जो मैक्सिमम एफिशिएंसी है वो हमको फुल लोड पे मिले। तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस याद रखना। डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर्स के लिए अराउंड 50%, 50 की जगह अगर 60% ऑप्शन में हो तो आपको वो टिक करना है, और पावर ट्रांसफार्मर्स के लिए फुल लोड पे। तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following property is not necessarily desirable in the material for transformer core. हमको बताना है कि इन जो चार प्रॉपर्टी दी हुई हैं इनमें से कौन सी डिजायरेबल प्रॉपर्टी नहीं है कोर के लिए। पहला है मैकेनिकल स्ट्रेंथ, तो ये करेक्ट है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ होनी चाहिए, लो स्ट्रेसेस लॉसेस होने चाहिए, हाई परमेबिलिटी भी होनी चाहिए, लेकिन थर्मल कंडक्टिविटी हाई नहीं होनी चाहिए। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ये डिजायरेबल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Star star transformers work satisfactorily when, options हैं load is unbalanced only, load is balanced only, on balanced as well as unbalanced loads and none of the above. दोस्तों जो आपके स्टार स्टार Transformer कनेक्शन होते हैं वो हम ओनली बैलेंस्ड लोड के लिए यूज में लेते हैं। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Delta star transformers work satisfactorily when, options हैं load is balanced only, load is unbalanced only, on balanced as well as as unbalanced loads and none of the above. दोस्तों जो आपके डेल्टा स्टार Transformer का जो कनेक्शन होता है वो हम only balanced as well as unbalanced load दोनों तरीके के लिए यूज में ले सकते हैं। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
स्टार स्टार जो दो दोस्तों पिछले क्वेश्चन में पढ़ा था वो था ओनली बैलेंस्ड लोड के लिए, और आपका जो डेल्टा स्टार है दोस्तों वो बैलेंस्ड हो या फिर अनबैलेंस्ड हो, दोनों के लिए हम यूज में ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The power transformer is a constant. Option है voltage device, current device, power device and main flux device. तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इसमें जितना इनपुट में पावर देते हैं हम उतना ही आउटपुट में पावर मिलता है, यानी कि जो एस इनपुट रहता है, यानी इनपुट में जो अपेरेंट पावर है वही आउटपुट में अपेरेंट पावर मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Buchholz relay gives warning and protection against option है electrical fault inside the transformer itself, electrical fault outside the transformer in outgoing feeder, for both outside and inside fault and none of the above. दोस्तों इसमें ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा, electrical fault inside the transformer itself. जो बुकोज रिले होती है वो आपकी गैस एक्चुएटेड रिले होती है, और जो इनसाइड Transformer के अंदर में जितने भी फॉल्ट आ रहे हैं उनको वो उनके लिए प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Two transformers operating in parallel will share the load depending upon their option है leakage reactance, per unit impedance, efficiency ratings. तो दोस्तों जो दो Transformer अगर पैरेलल में ऑपरेट कर रहे हैं तो जो लोड वो शेयर करेंगे वो डिपेंड करेगा उनके पर यूनिट इम्पीडेंस पे। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, पर यूनिट इम्पीडेंस के अकॉर्डिंग लोड को वो शेयर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन है, if the percentage impedances of the two transformers working in parallel are different, जो परसेंटेज इम्पीडेंस है ट्रांसफॉर्मर्स का जो पैरेलल में वर्क कर रहे हैं उनका अगर डिफरेंट है तो अब आगे ऑप्शंस देखिए। Transformer will be overheated, power factor of both the transformers will be same, parallel operation will be not possible and parallel operation will still possible but the power factor at which the two transformers operate will be different from the power factor of the common load. दोस्तों इस क्वेश्चन का जो भी आंसर आपको करेक्ट लगे वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। एंड दोस्तों आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you very much.